up vidhan sabha chunav 2022 के पहले चरण का मतदान 10 फरवरी को होने जा रहा है, लेकिन इससे पहले ही दो प्रमुख पार्टियां बीजेपी और सपा ने अपना अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने लखनऊ में बीजेपी का संकल्प पत्र जारी किया और उसके कुछ ही समय बाद समाजवादी पार्टी मुख्यालय पर अखिलेश यादव ने भी सपा का घोषणा पत्र जारी किया। इसमें उन्होंने किसानों, युवाओं, महिलाओं और सरकारी कर्मचारियों सहित सभी वर्गों को लुभाने की कोशिश की। अखिलेश ने सभी फसलों पर एमएसपी, पुरानी पेंशन 2025 तक सभी किसानों को कर्ज मुक्त, लड़कियों को केजी से पीजी तक मुफ्त शिक्षा, सरकारी नौकरियों में महिलाओं को 33 परसेंट आरक्षण, गन्ना किसानों को 15 दिन के अंदर भुगतान, किसानों को फ्री बिजली, घरेलू उपभोक्ताओं को 300 यूनिट तक फ्री बिजली सहित कई बड़े वादे किए। इसके साथ ही अखिलेश ने दो पहिया वाहन चलाने वालों को महीने में एक बार एक लीटर और ऑटो चालकों को तीन लीटर फ्री पेट्रोल और सीएनजी मुफ्त देने का ऐलान किया है। इसके अलावा बीपीएल परिवारों को साल में दो मुफ्त एलपीजी सिलेंडर भी देने का वादा किया है। सपा ने अपने घोषणा पत्र को समाजवादी वचन पत्र का नाम दिया है। पार्टी ने इसकी टैगलाइन रखी है, सत्य वचन अटूट वादा। घोषणा पत्र जारी करते हुए सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने कहा कि सत्य वचन अटूट वादे के साथ हम 2022 के घोषणा पत्र के रूप में इस पत्र के साथ लोगों के पास जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि यूपी में सरकार बनने पर घोषणा पत्र के सभी वादों को पूरा किया जाएगा। Urban employment guarantee act MNREGA की तर्ज पर बनाया जाएगा। इसके साथ ही महिलाओं को नौकरियों में 33 परसेंट का आरक्षण दिया जाएगा। किसानों को डीएपी खाद की दो बोरी और यूरिया की पाँच बोरी मुफ्त दी जाएगी। अखिलेश यादव ने घोषणा पत्र जारी करते हुए कहा कि यूपी में समाजवादी पार्टी गठबंधन की सरकार बनी तो किसानों को ब्याज मुक्त ऋण उपलब्ध कराया जाएगा। समाजवादी पेंशन के तहत महिलाओं, वृद्धों और दिव्यांगों को सालाना अठारह हजार रुपये दी जाएगी। साथ ही उन्होंने कहा कि उनकी सरकार बनी तो गांव और शहरों की निगरानी सीसीटीवी कैमरे और ड्रोन से की जाएगी। सबकी सुरक्षा सुनिश्चित की जाएगी। बारहवीं पास सभी छात्रों को लैपटॉप देने की घोषणा भी सपा के वचन पत्र में की गई है। इसके अलावा घोषणा पत्र में हर गांव, हर शहर में वाईफाई सुविधा उपलब्ध कराने का भी वादा किया गया है। Desk report, DK news.